नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं आपका दोस्त अभिशेक आप सभी का अपने चैनल हैपी इवेंट अभी में धेर सारा स्वागत करता हूँ दोस्तों आज हम आए हैं नवादा के ITI यह इंडर्स्ट्रियल ट्रेनिंग इस्टिचूट नवादा जिले का बहुत ही पुराना गवर्मेंट और द्योगिक प्रसिचन संस्थान है दोस्तों आप लोगों को यह पता ही होगा आप लोग कभी न कभी ITI जरूर आए होंगे तो चलिए दोस्तों आज हम लोग फिर से अपनी पुरानी यादों को ताजा करते हुए घूमते हैं नवादा का ITI मैदान दोस्तों जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे कि पहले से ITI अब बहुत ही चेंज हो चुका है अब इस संस्थान में नियामित रूप से क्लासेस होने लगी है जो की बहुत ही अच्छी बात है दोस्तों इस संस्थान में गल्स और वाइस दोनों के लिए ट्रेनिंग की उचित वेवस्था है यह एक सुन्दर सा गार्डन सजाया गया है जो की देखने में बहुत ही आकर्शक लग रहा है जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे यहां सिर्फ पानी ही पानी जमी हुई है दोस्तों इस से आवा गमन में लोगों को काफी कठिनाई उठानी पड़ती होगी इन सभी बिल्डिंगों में कलासेस चलती है जैसा कि देख रहे होंगे दोस्तों कि चारू तरफ सिर्फ पानी ही पानी आप लोगों को दिख रहा होगा इस पे सभी को ध्यान देना चाहिए और दोस्तों यह किरान की पुरानी पड़ी मशीन आप सभी को पक्का याद होगा आप कभी न कभी इस पे बैट कर या तो एक्सरसाइज किये होंगे या फिर यहाँ खेले होंगे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ क्लासेस चल रही है इतनी सारी जो साइकिल और मोटर साइकिल यहाँ पे है दोस्तों यह अश्टूडेंट और सिछक लोगों की है अब चलते हैं दोस्तों आई टी आई फिल्ड की तरफ जिसे देखकर आप सभी की पुरानी यादें ताजा हो जाएगे और यह मैं हूँ दोस्तों आपका दोस्त आपका भाई अभिशेक दोस्तों मैं आप लोगों से यह नमर निवेदन करना चाहूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल हैपी इवेंट अभी को सब्सक्राइब करें और अपने भाईव को सपोर्ट करें यह जो आप सामने इतनी उची उची इमारत देख पार हैं दोस्तों यह आई टी आई का होस्टल है गवर्मेंट के द्वारा इस होस्टल में गरीब छातरों को रहने की पूरी वेवस्था की गई है दोस्तों आई टी आई का यह फिल्ड देखकर आप लोगों की पुरानी यादे जरूर ताजा हो गई होगी दोस्तों अब यह फिल्ड पाले से चेंज हो चुका है जहां तक कि आप लोग देख पा रहे हैं दोस्तो फिल्ड के बिल्कुल बीच में एक अस्टेज हुआ करता था जहां कि इलेक्शन्स के समय आई टी आई में हेलिकोप्टर से हमारे नेता जी उतरते थे और उस अस्टेज पर जाकर भासन देते थे आप सभी को याद होगा दोस्तो अगर आज का यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज मेरे चैनल हैपी इवेंट को सब्सक्राइब जरूर करें जैहिन दोस्तो वंदे मातरम